चालीस दिन में युवक को साथ बार साप काटने का मामला तूल पकड़ता जा रहा है पतैपूर के विकास द्रुवेदी का मामला देश बर में चल्चा में बना हुआ है विकास द्रुवेदी को 40 दिन के अंदर इस साप ने साथ बार काटा है हाला कि विकास द्रुवेदी हर बार इलाज के बार ठीक हो जा रहा है लेकिन अब विकास ने दावा किया है कि नौवी बार साप काटेगा और कोई बचा नहीं पाएगा दो जून को पहली बार साप ने काटा जब मैं अपने बिश्तर विछा रहा था इसके बाद मैं सनी बार संडे लगातार बाइट कर रहा है मेरे उपर और तीसरी बार तो हमें ऐसा सपना आया था मतलब रात में कि हम आपको नौ बार काटेंगे तीसरी बार में तो ये बात हमने अपने परिजन को बताई माता जी को बताई, पीता जी को बताई, चाचा को बताई सबको मैंने ये बात उनके सग्यान में डाली इसके बाद मैं जब चौती बार तो पहली बार तो काटा तो हमें ये लगा था कि ऐसे बारिस का मौसम चल रहा है निकल आया होगा, पैर पढ़ गया होगा तो काट लिया दूसरी बार ये लगा कि साहथ पैर पढ़ गया हो इसकी वजह से काट लिया हो ठीक, और तीसरी बार जब मेरे साथ ये हास्ता हुआ तब हमको ये लगा कि ये कोई मतलब ऐसे नहीं काट रहा है कोई नो कोई इसका पीछे का राज है फिर इसके बाद चौटी बार काटा, पांचवी बार काटा काटने के पहले हमें चार पांच घंटे पहले से अभास हो जाता है कि आज के दिन हमें काटेगा हम अपने परिजनों को बता देते है सब को बता देते हैं बताने के बाद में जब बता देते हैं तो लोग हमको चारो तरफ से कबर कर लेते हैं पहले चार बार तो अपने घर में रहे हैं ठीक है और दो बार चाचा के आ रहे हैं और एक बार मौसी के आ रहे हैं जब तीस्री बार काटा था तब डाक्टर जवाहर जो हमारा इलाज करते हैं, उन्होंने हमें कहा था, कि कुछ दिन के लिए तुम कहीं अब बाहर चले जाओ, बाहर जाके अपने रिलेशन में कहीं रह लो, तो यहीं फतेपुर में खुसवक्त राइनगर गेट के पास, राधानगर में मौसी रहती ही मे मेल जीक करता है, व्याहर ची रहन के पास साब तो लुष नुरम याया है मे रिखाए जब पहली बार उसने काटा था तो हमने उसकी पूछ जो थी आधा तो अंदर चला गया काटने के बाद जब आधा बचा तो उसकी पूछ पकड़ कि हमने बाहर निकालने कोशिश की कि हाथ में तो पकड़ लिया है एक बार काटी लिया है दुबारा भी काट लेगा तो क्या होगा नसर तो उतना ही होगा एक आप के बारे में आज तक कभी मैंने साप तो देखा ने यहां कि ब्लैक इंद cuanto देखा खाल ल unanimous और कि अनले बड़ा था इसका knocking इंद किता यह क्या सकने में मुझको खुद बदा यह अए तीसरी बार में ही बोल दिया था कि नौ बार काटेंगे थीक है नौवी बार हम आपको अपने साथ में ले जाएंगे, कोई भी आपको ना डॉक्टर, ना तांत्रिक, ना महराज, ना पंडित, कोई भी आपको मौलाना तक नहीं बचा सकता है अडिक ना तो जब आपको काचा है, काचमे के बार हमाले आपको अपने सरकारी हस्पताल ने हमें हैं हमें तो याद नहीं हैं, कि क्या कह достиEnt? Вс 죄 of Hayant Re лож Lal ने बता ऑख गया तहो के डॉक्टर जो बड़ा डॉक्टर कोई वहां था नहीं ठीक जो सीनिएर डॉक्टर थे authentic वह फोन में बात कर रहे थे कहरे थे कि कहां है जैसे आदमी सरकारी तो चीज दो ही होती जितने बार आपको सांपने नहीं काटा है आपके ऊपर एंटीवेनम लगा दिया जाएगा तो आपको क्या हाल होगा वो आप खुद जानेगा आपको तो खुद ही पता होगा डॉक्टर खुद जानते होंगे चीज़ अजा हर बार सनुवार को पड़ता है इस बार आपको ब्रास्पत्वार को बाइट कर चुका है अब कब कटेगे सटा एडे को पक्का है फटेपुर परशासन सुलजाएगा रहसे विकास दुर्वेदी के पीछे पड़े साप का रहसे सुलजाने के लिए फटेपुर परशासन आगे आया है विकास को साप काटने के मामले में जाच के लिए बकायदय कमेटी बनाए गई है कमेटी हर साप के बार-बार काटने और इलाज समेथ सभी पहलूँ पर जाच करेगी कमेटी जाच के बाद इस साप के बार-बार काटने की रिपोर्ट डियम को सौपेगी क्या है पूरा मामला मलवाथ हाने शेत्र के सोरा गाउं के रहने वाले विकास दुर्वेदी को बार बार साब काट रहा है विकास की ओर से दावा किया जा रहे कि साब अब तक साथ बार उसे निशाना बना चुका है CMO डोक्टर राजीव ने यनगिरी ने कहा कि तीन डोक्टरों की कमेटी बनाई गई है ये कमेटी विकास का इलाज करने वाले निजी होस्पिटल के डोक्टर से पूश्टाज करेगी इसकी जाज की जाएगी कि अगर साथ बार सापने काटा तो डोक्टर ने उसे क्या इलाज किया एक ही अस्पिताल से चल रहा इलाज मिली जानकारी के नूसर हर बार विकास का इलाज एक ही अस्पिताल में करवाया जा रहा है विकास और उसके परिजन अभी तक इलाज के लिए सरकारी अस्पताल ने गए हैं जबकि जिले के सभी सरकारी अस्पतालों में साब काटने का इलाज और सारी दवाई भी हैं लेकिन विकास दुरुवेदी इलाज के लिए सिर्फ एक इस्पताल जा रहा है झाल झाल